आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी, आलू और मटर की सब्जी बहुत ही कम सामान में। तो सबसे पहले हम लेंगे फोर टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल। अब हमारा तेल गर्म हो चुका है, हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। एक मीडियम साइज़ का प्याज लेंगे जो बारीक कटी हुई हो। इसे एक से दो मिनट तक चलाना है मीडियम फ्लेम में। इसके बाद ऐड करना पत्ता गोभी। हमने यहाँ पर अढ़ाई सौ ग्राम पत्ता गोभी लिए जो बारीक कटी हुई हो। इसके बाद लेंगे आलू, जो हमने लिए हुए हैं चार मीडियम साइज़ का आलू। इसके बाद डालना है एक कप मटर। इसके बाद हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर। इसके बाद अब डालना है हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून नमक। इसके बाद इसे एक दफ़ा अच्छे तरीके से चला लेनी है और फ्लेम को लो ही रखनी है। अब यह काफ़ी अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। इसके बाद हम लीड लगा देंगे और हर दस मिनट के बाद इसे चलाते रहेंगे। फ्लेम में तब तक रहने देना है जब तक आलू गल जाए और आप चलाते रहेंगे हर दस मिनट के बाद तो देखेंगे इसमें से पानी छोड़ेगा। अब दस मिनट के बाद हम यहाँ देखते हैं तो यहाँ पर पानी छोड़ा है, तो अब पूरा पानी सूख जाना चाहिए और आलू पूरे अच्छे तरीके से गल जाना चाहिए, तो पत्ता गोभी भी गल जाएगा और मटर भी। इसी तरीके से हर दस मिनट के बाद चलाते रहेंगे। अब दस मिनट के बाद हम फिर देखते हैं हमारा कैसा हुआ है। तो यहाँ पर दस मिनट के बाद देखेंगे कि अब हमारा यहाँ पर थोड़ा सा पानी है, तो यहाँ थोड़ी देर तक और रहने देंगे। कई बार ऐसा होता है कि जब हम बनाते हैं तो पानी तुरंत ही सूख जाता है, लेकिन आलू नहीं गलता, तो वहाँ पर थोड़ा तेल और ज़्यादा डाल दें, क्योंकि पत्ता गोभी काफ़ी सूखा हुआ रहता है, वह पानी नहीं छोड़ता है, इसलिए तेल थोड़ा ज़्यादा डालने की ज़रूरत पड़ती है। अब हम दस मिनट के बाद देखें तो यहाँ पर पूरे तरीके से पानी सूख चुका है और पूरे अच्छे तरीके से चला लेंगे, यहाँ पर चिपक नहीं रहा है। तो इसके बाद अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और ढक कर आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे जब पूरे तरीके से ठंडा हो जाए। अब आधे घंटे के बाद हम इसे देखेंगे हमारा कैसा हुआ है। तो आधे घंटे के बाद हम देखते हैं तो यहाँ पर पूरा सूखा सूखा नजर आ रहा है। तब इसे हमें फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम में इसे फ्राई करेंगे लाइट ब्राउन होने तक। अगर आप फ्राई नहीं करेंगे तो उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा, लेकिन जब फ्राई करते तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो पाँच मिनट तक इसे लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है। अब यह हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से हो चुका है। इसके बाद अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसके बाद हम सर्व करेंगे। अब हमारा पत्ता गोभी, आलू और मटर की सब्जी तैयार हो चुकी है। तो आप घर पे ज़रूर ट्राई करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट देना बिल्कुल भी ना भूलें।